चलिए बच्चों, सुनते हैं तेनालीरामन के रोचक किस्सों में से एक मज़ेदार किस्सा। किस्से का नाम है उबासी की सज़ा। पर सोइएगा नहीं, इस रोचक किस्से को सुनिए और मज़ा लीजिए। एक दिन तेनालीराम को संदेश मिला कि रानी तिरुमला देवी इस समय बड़े संकट में हैं और उनसे मिलना चाहती हैं। तेनालीराम तुरंत रानी जी से मिलने पहुँच गए। रानी जी, कैसे याद किया सेवक को? तेनालीराम जी, हम एक भारी मुसीबत में फंस गए हैं। मेरे होते आप किसी प्रकार की चिंता ना करें और मुझे बताएँ कि क्या बात है। दिलासा पाकर रानी की आँखें भर आई। वह बोली, बात दरअसल ये है कि महाराज हमसे काफ़ी नाराज़ है तेनाली। किंतु क्यों? क्या हुआ महारानी? एक दिन वे हमें अपना नाटक पढ़कर सुना रहे थे तेनाली कि हमें बीच में <sighs> उबासी आ गई। बस इसी बात पर महाराज इतना नाराज़ होकर वहाँ से चले गए। तब से आज तक कई दिन हो गए हैं, महाराज ने इस तरफ़ का रुख ही नहीं किया। हालाँकि इसमें मेरा कोई दोष नहीं था तेनाली, फिर भी मैंने महाराज से काफ़ी मांग, माफ़ी मांगी, पर महाराज पर तो कोई असर ही नहीं हुआ। अब तो तुम ही हमारी इस समस्या को हल कर सकते हो। आप किसी की, किसी प्रकार की चिंता ना करें, मैं अपनी ओर से पूरा प्रयास करूँगा। महारानी को ढांढस बंधाकर तेनालीराम दरबार में जा पहुँचे। महाराज सत्य रेठे राज्य में चावल की खेती पर मंत्रियों से चर्चा कर रहे थे। चावल की उपज बढ़ाना बहुत आवश्यक है, महाराज कह रहे थे। हमने बहुत प्रयत्न किए, हमारे प्रयत्नों से स्थिति में सुधार तो हुआ है, लेकिन समस्या पूरी तरह सुलझी नहीं है। महाराज, तभी तेनालीराम ने चावल के बीजों में से एक बीज उठाकर कहा, यदि इस किस्म का बीज बोया जाए तो इस साल उपज दुगनी तिगुनी हो सकती है। अच्छा, क्या इस किस्म के बीज इसी खाद में हो जाएगा? हाँ महाराज, किसी प्रकार का और दूसरा प्रयत्न करने की आवश्यकता ही नहीं है। किंतु किंतु क्या तेनालीराम?
इसे बोने, सींचने और काटने वाला व्यक्ति ऐसा हो जिसे जीवन में कभी उबासी ना आई हो और ना ही कभी आए। तेनालीराम, तुम्हारे जैसा मूर्ख मैंने आज तक नहीं देखा। महाराज चिढ़ से गए। क्या संसार में ऐसा कोई व्यक्ति है जिसे कभी उबासी ना आई हो? ओह, क्षमा करें महाराज, मुझे मालूम नहीं था कि उबासी सभी को आती है। मैं ही क्या, महारानी जी भी यही समझती हैं कि उबासी आना बहुत बड़ा जुर्म है। मैं अभी जाकर महारानी जी को भी समझा देता हूँ। अब महाराज की समझ में पूरी बात आ गई। ये तो तेनालीराम का एक रोचक आइडिया था। वह समझ गए कि उन्हें रास्ते पर लाने के लिए ही तेनालीराम ने ऐसा कहा है। वह बोले, ठीक है ठीक है तेनाली, मैं स्वयं जाकर महारानी को बता दूंगा, तुम्हारे जाने की ज़रूरत नहीं है। और महाराज तुरंत महल से जाकर रानी जी से मिले और उनके सभी शिकवे समाप्त कर दिए। तो देखा तेनालीराम कितनी आसानी से अपनी चतुरता से सभी मुश्किलों का हल निकाल देते थे बिना किसी को नुकसान पहुंचाए। Enjoy learning.